टाइम 24 न्यूस जस्ट पास सच दिखाने कार्ण बुलन चहर में एक बार मुटबे चेकिन कर रही पुलिस की कार्जवार बदमाशों से हुई मुटबे मुटबेड के दौरान दो बदमाशों को गोली रगी अन्य दो बदमाश पुलिस को चक्मा दे कर कार समेथ हुए फरार 25-25 हजार के इनामी बताए जा रही है पुलिस मुटबेड में खायल हुए बदमाश अपने साथियों के साथ मिलकर किसी बड़ी घटना को अंजाम देने जा रहे थे कार सवार बदमाश हम चार जने सेंटर में दे हमने पुलिस पे गोली चला हुए उनने फिर हमारे गोली वारी टांग अच्छा झी वो दो जने दे ओए घख गगो टहां जा रहे थे आप लोग उन्हां पता दा दा धा हम तो एकना पताने ने दो जने ने पता दो बगगई कौन से हम कोद गे तो दोनों के पैर में गुली लगी है जी जी कितनी फाइरिंग किया आप में हमने की तिन चार बार करें थी आज जो है इंस्पेक्टर खुर्जा नगर और उनकी टीम वास्ते जो है शांती वेवस्ता के लिए चेकिंग हेट नगिली थी कि खभरा रोड की करफ से जो है व स्चेकिंग कर रहे थे तो खभरा की तरफ से एक सेंट्रो गारी आई जिसको टॉर्च का इसारा देखे रुक्ने का इसारा किया तो उसमें से बदवासोंने पुलिस के ओपर फार किया जिसमें जो है अपनी आत्म पर अच्छा है तो पलिस ने भी फारिंग की जिसमें जो बदवासों के पहर में बूली लगी जिसमें मौसम और मौशील और मौझा निवासी बरतोरी कुजा देहा और दूसरा सावूर कालू पुत्र चांद खान निवासी बर्तौली इन लोगों के बास एक तमंचा जो 315 बोर के कार्थूस और जो है 25,000 का इनाम इस पर मौशनी मोजा पर है और इनसे पूस्ताज में पता बढ़ा के रहीस और फुरकार दो जो सेंट्रों गाडी में थे वो उसे लेकर भागे हैं जिसकी सम्मन में चेकिंग कराए जा रही है पकड़े गए बदमाशों पर करीब एक दर्जन से अधिक गंभीर मुकदमे दर्ज बताए जा रही है भुलन शहर के खोर्जा पुलिस की खूर्जा खबरा रोड शिवम स्कूल के पास हुई मुठबे एरिटर इंचीफ इकबाल सैफी के साथ आमित सैफी टाइम 24 मुठ टाइम 24 दो जस्ट पास सच दिखाने कान